Hello everyone, welcome back to my channel School Diaries. So देखिए, आज से हम जो है COMPUTER की पढ़ाई भी शुरू कर देते हैं। यह है Class 1 का COMPUTER का बुक, ठीक है, IT Planet My Bits and Bytes, ठीक है। सो ये है, अ, लेटेस्ट एडिशन, देखिए इस साल का लेटेस्ट है, 2021 एडिशन है ये। सो आपको यही बुक लेनी है। लास्ट ईयर से इसमें जो है थोड़ी सी चेंजेस हैं। देखते हैं इसका कंटेंट पेज। देखिए ये है इसका कंटेंट पेज और इसमें टोटल जो है 8 चैप्टर्स हैं, ठीक है। सो हम एक एक वीडियो एक एक चैप्टर में करेंगे। सो आज हम करेंगे इसका चैप्टर नंबर 1 जो कि है Computer A Magic Machine, chapter 1। So चलिए शुरू करते हैं हमारा COMPUTER का सबसे पहला चैप्टर, ठीक है। यह है Computer A Magic Machine, यानी COMPUTER क्या है, एक मैजिक मशीन है, एक जादुई मशीन है। क्यों जादुई मशीन है? क्योंकि ये बहुत सारे काम कर सकता है, वो भी बहुत जल्दी, चुटकियों में बहुत सारे काम COMPUTER कर सकता है, इसलिए हम COMPUTER को एक मैजिक मशीन बोलते हैं, ठीक है। सो इस चैप्टर में देखिए हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इंट्रोडक्शन टू COMPUTER, यानी COMPUTER के बारे में। व्हाट इज़ अ मशीन, एक मशीन क्या है, मशीन क्या होती है? मशीन इंसानों के द्वारा बनाई गई एक चीज़ है जिससे हमारा काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। बहुत सारी मशीनें होती हैं, सो हम वो भी पढ़ेंगे। देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ मशीन्स, यानी मशीन्स कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से मशीन क्या-क्या यूज़ के लिए होते हैं। फीचर्स ऑफ COMPUTER, तो फीचर्स ऑफ COMPUTER मतलब COMPUTER की क्या-क्या विशेषताएं होती है, COMPUTER क्या-क्या करता है। सो देखिए इंट्रोडक्शन टू COMPUTER, COMPUTER क्या होता है, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, है ना, ये होता है हमारा COMPUTER, ठीक है। इसका जो स्क्रीन होता है इसे हम बोलेंगे मॉनिटर, और ये जो टाइप करते हैं जहाँ पर वो होता है कीबोर्ड, और ये जो जिसमें हम क्लिक करते हैं एक चूहे जैसा होता है, है ना, इसीलिए इसको बोलते हैं माउस। और ये जो होता है ये होता है हमारा सीपीयू। इसको हम ब्रेन ऑफ द COMPUTER भी बोलते हैं क्योंकि सब कुछ इसके अंदर ही होता है, सारा प्रोसेसर सब कुछ, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। सो यहाँ पे देखिए आपको पिक्चर में दिखा रहा है, है ना, एक छोटा सा कार्टून COMPUTER। सो ये हमसे क्या बोल रहा है, hi kids, I am your friend Lappy. Hello बच्चों, मैं आपका दोस्त हूँ Lappy. I will help you learn and understand the computer as a machine. मैं हेल्प करूँगा आपको सिखाने के लिए कि COMPUTER एक मशीन की तरह काम कैसे करता है।
सो, बच्चे क्या बोल रहे हैं? वाओ बच्चे बोल रहे हैं वाओ ठीक है? सो, अभी COMPUTER क्या बता रहा है? Computer is a smart machine. Computer एक बहुत ही स्मार्ट मशीन है। It can do many things for you. वो हमारे लिए बहुत सारे काम, बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए कर सकता है। बहुत तेज़ चलता है और बहुत स्मार्ट है, बहुत होशियार है। ठीक है, चलते हैं अगले पेज पे। What is a machine? एक मशीन क्या होता है? A machine is a man made device that makes our work easy. यानी मशीन एक मैन मेड डिवाइस है। ये मैन मेड डिवाइस क्या होता है? मैन मेड डिवाइस मतलब इंसानों के द्वारा बनाया हुआ, यानी जो इंसानों ने बनाया है, जो मैन ने बनाया है, इसीलिए हम उसको मैन मेड बोलते हैं। ठीक है, COMPUTER तो पहले नहीं था, है ना? वो किसने बनाया? वो इंसानों ने ही बनाया, हमने बनाया है ना। तो इसीलिए हम COMPUTER को एक मैन मेड डिवाइस बोलते हैं। That makes our work easy, जो कि हमारा काम बहुत ज़्यादा आसान कर देता है, इजी कर देता है। ठीक है, let me explain it. चलो मैं अब इन तुमको समझाता हूँ। तो COMPUTER हमसे क्या बता रहा है? देखिए, we see so many things around us. हम अपने चारों ओर बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, जैसे ट्रीज, पेड़, फ्लावर्स, फूल, ग्रास, घास, क्लाउड्स, बादल, माउंटेन्स, पहाड़, एक्सेट्रा। हम अपने चारों ओर इन सभी चीज़ों को देखते हैं, है कि नहीं? जैसे ही हम बाहर निकलते हैं हमें ये सब दिखाई देते हैं, है ना? तो इन सबको हम क्या बोलते हैं? ये सारे किसने बनाए हैं? क्या ये इंसानों ने बनाए हैं? नहीं, है ना। Nature has created all these things, यानी नेचर ने बनाया है, भगवान ने बनाया, हमारे कुदरत ने बनाया है ये सारी चीज़ें हमारे लिए। That is why these things are called natural things. इसीलिए हम इन चीज़ों को नेचुरल थिंग्स बोलते हैं, याद रखना। तो दो तरीके की चीज़ें हमने अभी पढ़े। एक हो गया हमारा मैन मेड थिंग्स, देखिए यहाँ पे, ठीक है, ये मैन मेड थिंग्स जो इंसानों ने बनाया है, और नेचुरल थिंग्स जो नेचर ने बनाया, कुदरत ने बनाया, ठीक है, जो पहले से है, जिनको किसी ने बनाया नहीं है। देखिए पिक्चर में आप देख सकते हैं, है ना, ये पेड़ पौधे और यहाँ पे फ्लावर्स हैं, पत्ते हैं, पहाड़ है, ग्रास है, हरियाली है, ये सब तो पहले से है, है ना। आसमान, बादल, सब कुछ किसने बनाया है? भगवान ने बनाया, और हम उसको बोलते हैं नेचुरल थिंग्स, क्योंकि ये नेचर ने बनाया। और वो चीज़ें जो इंसानों के द्वारा बनाई गई है उनको हम बोलेंगे मैन मेड थिंग्स। सो हो गया, हमने दो चीज़ें इस पेज में पढ़ी, एक मैन मेड थिंग्स और एक नेचुरल थिंग्स।
तो अब हम पढ़ेंगे कि मशीन क्या होती है, है ना। जैसे कि हमने पढ़ा मैन मेड थिंग्स, है ना। There are many things around us which are man made. हमारे चारों ओर ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंसानों ने बनाई है, जो मैन मेड है, ठीक है। So these things help us do our work easily. ये सारी चीज़ें हमें मदद करती है काम करने में आसानी से, ठीक है। So these things are called machines. उन चीज़ों को हम मशीन्स बोलते हैं। जैसे कि क्या है एग्जाम्पल्स, देखिए नीचे दिया है। Given below are the pictures of some machines. नीचे दिए गए हैं कुछ मशीन्स के पिक्चर्स। क्या क्या है? टेलीविज़न, टीवी जो होता है हमारा, मोबाइल, मोबाइल भी एक मशीन है, है ना। बाईसाइकिल, बाईसाइकिल भी एक मशीन है। सब अपना, सब मैन मेड है, है ना। सब इंसानों ने बनाया है अपनी सुविधा के लिए, ताकि उनका काम आसान हो जाए, ठीक है। एयर कंडीशनर जो हमारा एसी है, जो हमें ठंडी ठंडी हवा देता है, ठीक है। सो ये सारे मशीन्स हैं जो मैन मेड हैं, जो इंसानों ने बनाया है, ठीक है। अभी हम मशीन्स के दो टाइप्स पढ़ेंगे, यानी कितने तरह के मशीन्स होते हैं। There are two kinds of machines. Machine दो तरह के होते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनिए, मशीन दो तरह के होते हैं। एक होता है मैनुअल मशीन्स और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स, ठीक है। ये एग्ज़ाम में आ सकता है, ध्यान रखना। मशीन्स के दो टाइप होते हैं, मैनुअल मशीन्स और इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स। सो अब मैनुअल मशीन्स क्या होता है? मैनुअल मशीन्स मतलब जो इंसानों के द्वारा चलता है, इंसान अपने खुद प्रेशर लगाकर जब एक मशीन को चलाते हैं, सो वो होता है हमारा मैनुअल मशीन्स। और इलेक्ट्रॉनिक मशीन क्या होता है? जो बिजली से चलता है, जिसमें हम स्विच ऑन ऑफ करते हैं, चाहे वो बैटरी से भी चलती हो, वो सब इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स होती है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ होता है, करंट का यूज़ होता है, बिजली का यूज़ होता है, ठीक है। सो मैनुअल मशीन्स क्या होता है? Manual machines are the machines that are run by man, यानी जो इंसानों से चलती है, मतलब इंसान अपना खुद प्रेशर लगाते हैं। एग्जाम्पल्स देखिए, यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है टाइपराइटर। ये टाइपराइटर क्या होता है? पहले होता था ये, अभी आप लोगों ने देखा नहीं होगा, बहुत कम होते हैं ये। क्या होता है टाइपराइटर? एक ऐसा बॉक्स होता है और यहाँ पे पूरे अल्फ़ाबेट लेटर्स होते हैं, जो कि हमारा अभी का COMPUTER कीबोर्ड होता है ना, वैसा ही होता है ये टाइपराइटर, ठीक है। इसमें जो है इंसान बटन्स को प्रेस कर कर करके दबा दबा के टाइप करते हैं और यहाँ से प्रिंट आउट निकालते हैं, ठीक है। सो ये टाइपराइटर एक मशीन थी, ये बिजली से नहीं चलती, इसमें लोगों को जो है इस बटन को अपने खुद प्रेशर लगाकर दबा दबा कर टाइप करना पड़ता था, ठीक है। पर ये क्या है? लैपटॉप। लैपटॉप तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, ये बिजली नहीं हो तो नहीं चलेगी, है ना। इसमें बैटरी भी डलती है और ये जो है इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्टेड होता है है ना, तभी ये काम करता है। चलिए और एग्जांपल्स बताती हूँ मैं मैनुअल मशीन्स के, जैसे कि हमारा साइकिल हो गया, है ना। साइकिल क्या हम इलेक्ट्रिसिटी से चलाते हैं? नहीं, है ना। उसमें जो है इंसान जोर लगाता है, अपना खुद अपने बॉडी का प्रेशर लगाता है और तब जाकर वो आगे आगे मूव होता है, है ना। जैसे साइकिल रिक्शा हो गया, हमारे सारे व्हीकल्स, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रिसिटी से नहीं चलते, वो सारे आएंगे कहाँ पर? मैनुअल मशीन्स के नीचे, ठीक है। और जैसे कि आपको पता है हमारा स्टिचिंग मशीन, कपड़े सिलने वाली जो मशीन होती है, पहले कैसे होती थी? हाथों से घुमाया जाता था, है ना। अभी जो है इलेक्ट्रिक मशीन्स आ गई है कपड़े सिलने के लिए। जो पैरों से भी चलाने वाली एक सीविंग मशीन हुआ करती थी कपड़े सिलने वाली, ठीक है। सो वो सब आएगा हमारा मैनुअल मशीन्स के अंदर, ठीक है। और अभी का जो स्टिचिंग मशीन है वो इलेक्ट्रॉनिक हो गया, क्यों? क्योंकि वो बिजली से चलती है, इसके लिए भी हम जो है उसे इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। सो वो हो गया। सो हाँ, सो अभी हमने दो चीज़ें पढ़ी, दो तरह के मशीन्स, एक हो गया मैनुअल मशीन्स और दूसरा हो गया electronic machines. So manual machine जो इंसानों के द्वारा चलती है और इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स जो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर चलती है, ठीक है। सो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, वो कोई भी एग्जाम्पल देकर पूछ सकते हैं कि ये मैनुअल मशीन है कि इलेक्ट्रॉनिक मशीन, तो अच्छे से सोचना है। अगर उसमें बिजली का इस्तेमाल नहीं हो रहा तो आप उसे मैनुअल मशीन बोलेंगे, और अगर वो करंट से चलती है, बिजली से चलती है, तब आप उसको इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स बोलेंगे, ठीक है। तो चलते हैं आगे। अब हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ मशीन्स, मतलब मशीन कितने कितने तरह के होते हैं और किन किन कामों के लिए कैसी कैसी मशीन्स यूज़ होती है, ठीक है। There are many types of machines that help you in one और द अदर वे. ऐसी बहुत सारी मशीन्स होती है जो हमें तरह तरह के कामों के लिए हम यूज़ करते हैं, जैसे कि some machines help you to move. कुछ मशीन्स हमें कैसे यूज़ होती है? एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, इसको हम मूव बोल रहे हैं, ठीक है, यानी एक जगह से दूसरे जगह या जाने के लिए। यानी हमारे सारे व्हीकल्स जैसे car, bicycle, bike, auto, bus, train, ये सब क्या है? ये सब भी मशीन्स हैं। ये सारे जो है हमारे मैनुअल मशीन्स के अंदर ही आएंगे, ठीक है। सो कार हो गया, बाईसाइकिल हो गया, बस हो गया, जो हमें ऐसी मशीन जो हमें एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए हेल्प करती है। और आगे क्या है? Some machines help you to do work with ease at home, मतलब घर में बहुत सारी मशीन्स होते हैं हमारे घर में। क्या क्या होता है देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, माइक्रोवेव ओवन, वैक्यूम क्लीनर और वॉशिंग मशीन, ठीक है। सो ये सारे वो मशीन्स हैं जो अपने घरों में यूज़ करते हैं।
अवन आपको पता होगा ना, बेकिंग के लिए हम यूज़ करते हैं, कुछ खाना हम इसमें रख देते हैं और वो अपने आप कुक हो जाता है बिजली से, ठीक है। इसमें फायर की ज़रूरत नहीं है, ये बिजली से चलता है। और वैक्यूम क्लीनर, मतलब बहुत सारी धूल मिट्टी कहीं पर भी हो तो हम वैक्यूम क्लीनर यूज़ करके वो सब कुछ क्लीन कर सकते हैं और वो वैक्यूम क्लीनर अपने अंदर वो मिट्टी धूल मिट्टी सब खींच लेती है, ठीक है। सो इसके लिए हम वैक्यूम क्लीनर यूज़ करते हैं। और वॉशिंग मशीन, जो कि आपको सबको पता है कि कपड़े धोने के लिए हम वॉशिंग मशीन यूज़ करते हैं। इसके अलावा भी लाइक रेफ्रिजरेटर हो गया, मम्मी के किचन में हमारा मिक्सर ग्राइंडर हो गया, ब्लेंडर, बीटर, जो भी चीज़ें हम अपने घर में यूज़ करते हैं, ठीक है, वो सब क्या है, मशीन्स हैं जो कि हम अपने घरों में यूज़ करते हैं, जिससे हमारा काम और ज़्यादा आसान हो जाता है। और क्या है, सम मशीन्स एंटरटेन यू, और कुछ ऐसी मशीन्स होती है जो हमें एंटरटेन करती है। एंटरटेन करना मतलब क्या है, जिससे हमारा मनोरंजन होता है, जो हमारा दिल बहलाती है, जिससे देखकर हमें खुशी मिलती है। सो, वो कौन सी मशीन्स है, टेलीविज़न, जो टीवी है ना, जब आप बोर होते हो आप टीवी देखते हो, सो आपको एंटरटेनमेंट मिलता है। So television, then music system, गाना सुनने के लिए म्यूज़िक सिस्टम, वीडियो गेम है ना, गेम्स खेलने के लिए वीडियो गेम। सो ये भी मशीन्स होती है जो कि हमारे एंटरटेनमेंट के लिए बनाई गई है, ठीक है, हमारा टाइम पास करवाने के लिए मशीन्स ये बनाई गई है, ठीक है। आगे चलते हैं। सो, ये है हमारा अब लास्ट टॉपिक जो कि है फीचर्स ऑफ अ COMPUTER. तो फीचर्स ऑफ अ COMPUTER मतलब COMPUTER की विशेषताएं, COMPUTER हमारे लिए क्या-क्या करता है, COMPUTER के सारे गुण हम इस पेज में पढ़ेंगे। Like other machines a COMPUTER is an electronic machine. बाकी मशीनों की तरह COMPUTER भी एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है। इट डज मैनी थिंग्स, वो हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें करता है। And makes our work easier, और हमारा काम आसान कर देता है। Let us now have a look at what a COMPUTER can do for us. अब चलते हैं, देखेंगे कि COMPUTER हमारे लिए क्या-क्या करता है। ये देखिए, ये आपको पिक्चर दिख रहा है ना, ये देखिए, ये COMPUTER बोल रहा है कि वो क्या-क्या कर सकता है, ठीक है, इसलिए आई बोला है क्योंकि COMPUTER बता रहा है अपने बारे में। I can show you a movie, मैं तुम्हें मूवीज़ दिखा सकता हूँ। I can play games for you, मैं तुम्हारे लिए गेम्स प्ले कर सकता हूँ। आई कैन काउंट, मैं गिन भी सकता हूँ, यानी मैं काउंटिंग भी कर सकता हूँ, है ना। हम मैथ्स के क्वेश्चंस यानी प्रॉब्लम्स, एडिशन वगैरह भी COMPUTER में कर सकते हैं, यानी वो एक कैलकुलेटर भी है। I can help you draw and paint, मैं तुम्हें ड्राइंग करने में और पेंटिंग करने में भी मदद कर सकता हूँ, है ना। आजकल COMPUTER में ड्राइंग और पेंटिंग भी हम कर सकते हैं।
I can sing a song for you. मैं तुम्हारे लिए गाना भी गा सकता हूँ। कैसे? हम स्पीकर की हेल्प से COMPUTER से गाना सुन सकते हैं। I can tell you a story, यानी COMPUTER के जो स्पीकर है उसमें से हम स्टोरीज भी सुन सकते हैं, मूवीज़ देखते हैं तो उसकी आवाज़ भी स्पीकर से निकलती है ना। So computer can tell you a story also. I can work very fast and save time. मैं बहुत जल्दी काम करता हूँ और आपका समय बचाता हूँ, यानी सेव टाइम मतलब समय बचाना। आगे क्या बोल रहा है? I never make mistakes and never get tired. मैं कभी गलतियाँ नहीं करता। मिस्टेक्स मतलब गलतियाँ, ठीक है। So I never make mistakes, मैं कभी गलतियाँ नहीं करता। एंड नेवर गेट टायर्ड, और कभी थकता भी नहीं, टायर्ड भी नहीं होता। COMPUTER तो एक मशीन है ना, सो वो थकेगा कैसे? सो वो बहुत सारे काम करता है, फिर भी गलतियाँ भी नहीं करता और थकता भी नहीं है। I can remember many things. Remember मतलब याद रखना, ठीक है। सो मैं जो है बहुत सारी चीज़ों को याद रख सकता हूँ। हम जो हैं बहुत सारी चीज़ें याद नहीं कर सकते क्योंकि हम भूल जाते हैं, लेकिन COMPUTER कुछ नहीं भूलता, उसके दिमाग में सब कुछ याद रहता है, ठीक है। सो वो बोल रहा है I can remember many things, मैं सारी चीज़ों को याद रखता हूँ, कुछ भी नहीं भूलता। सो, हो गया हमारा ये चैप्टर। देखिए ये है फीचर्स ऑफ COMPUTER, जो कि COMPUTER अपने बारे में बता रहा है, ठीक है। सो इतने सारे काम इस COMPUTER के द्वारा हम कर सकते हैं। हो गया, तो चलते हैं अब चैप्टर के एक्सरसाइजेस की तरफ। After reading the chapter I know these points. So हमने जो चैप्टर रीड कर लिया है और उसके बाद हमें इतनी चीज़ों का पता चला है। क्या-क्या पता चला हमें? I have learned that computer is a machine. COMPUTER एक मशीन है। यस, है ना, COMPUTER तो एक मशीन है। I know that a computer makes our work easy. COMPUTER हमारा काम इजी कर देता है। A computer works very fast. COMPUTER बहुत तेज़ काम करता है। A computer never gets tired. COMPUTER कभी थकता ही नहीं है। And I know that machines work faster than men. यानी मशीन जो है इंसानों से भी तेज़ चलता है, है ना। सो आप सब में एग्री एग्री में टिक मारेंगे। एग्री मतलब हाँ मैं ये मानता हूँ, और डिसएग्री मतलब मैं ये नहीं मानता, ठीक है। सो हमें पता है ये सब सही है, सो हम सारा यहाँ पर टिक करेंगे। अब देखते हैं आगे एक्सरसाइजेस।
Tick the correct answer, ठीक है, हमें जो है करेक्ट आंसर पे टिक मारना है। Machines make a work what, कि मशीन हमारा काम कैसे करता है। बोरिंग, क्या बोरिंग सा होता है मशीन सा काम? नहीं। Easy, yes, and difficult, no. ठीक है, so machine make a work easy, machine के द्वारा हमारा काम आसान हो जाता है। इजी मतलब आसान हो जाना, सो हम इजी में मारेंगे टिक। ठीक है, then we can play dash on a computer, हम COMPUTER में क्या खेल सकते हैं। जब प्ले वर्ड यूज़ हुआ तभी आपको पता चल गया खेलना तो हम सिर्फ गेम्स खेल सकते हैं, है ना। सो यहाँ पर क्या आएगा, गेम्स। ऑप्शन में क्या दिया है, machines, flowers and games. So हम यहाँ पर गेम्स में टिक मारेंगे। Dash is a smart machine, computer, cloud, human. सबसे होशियार स्मार्ट मशीन है, ठीक है, सबसे तेज़ मशीन है। कौन सा, क्या है सबसे तेज़ मशीन? COMPUTER ही है, है ना। सो हम COMPUTER पे टिक मारेंगे और यहाँ लिखेंगे COMPUTER। आगे हमें एक ट्रू और फॉल्स है, यानी सही और गलत, हमें करेक्ट आंसर लिखना है। Machines are man made things, machine इंसानों के द्वारा बनाया गया चीज़ है, ये तो सही है, ट्रू है ना। सो हम यहाँ पे टी लिखेंगे, true. A computer can do many things, computer बहुत सारी चीज़ें कर सकता है, सो वो सही है। सो हम यहाँ पे टी लिखेंगे, true. Manual machines are run on electricity, जो मैनुअल मशीन्स होती है वो बिजली से चलती है, नहीं, ये रॉन्ग है, है ना। बिजली से तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन चलती है, सो ये रॉन्ग है। सो हम यहाँ पे एफ लिखेंगे, false. A car is a machine, car एक मशीन है, यस है ना, पर कौन सी मशीन है कार? मैनुअल मशीन है, ठीक है, इलेक्ट्रिक मशीन नहीं। इलेक्ट्रिक कार्स भी होती है तब आप बोल सकते हो वो इलेक्ट्रिक मशीन है, ठीक है, पर जो नॉर्मल कार होती है हमारी उसको हम मैनुअल मशीन ही बोलेंगे, ठीक है। So car is a machine, yes it's true, we will write T here. Laptop is a manual machine, क्या लैपटॉप एक मैनुअल मशीन है? नहीं, लैपटॉप तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, है ना, लैपटॉप बिजली से चलता है, सो ये गलत है। सो हम यहाँ पर लिखेंगे फॉल्स, ठीक है, ट्रू नहीं लिखेंगे, फॉल्स लिखेंगे। ओके, सो लैपटॉप जो है एक मैनुअल मशीन्स नहीं है। Okay, let's go to the next page. आगे जो है एक फिल इन द ब्लैंक्स है। देखिए यहाँ पे कुछ कुछ लेटर्स दिए हैं, आपको बाकी के लेटर्स जो है यहाँ पर फिल करने हैं। सो, कैसे करेंगे ये? A computer is a dash, है ना, और एम दिया है सी आई ई। सो हमें पता है कि computer is a machine, so हम यहाँ पे मशीन की स्पेलिंग फिल करेंगे। Trees and flowers are dash things, ठीक है। सो ट्रीज एंड फ्लावर्स जो है नेचुरल थिंग्स है, मैन मेड नहीं है ना, नेचर ने बनाई है। सो नेचुरल की स्पेलिंग हम यहाँ पर फिल करेंगे।
Then computer can tell you a dash. ये क्या है? स्टोरी। ठीक है, COMPUTER हमें कहानियाँ भी सुनाता है। So story. A computer never make dash. कभी COMPUTER कभी गलतियाँ नहीं करता। सो गलतियाँ क्या है? मिस्टेक्स। ओके, सो हम यहाँ पे मिस्टेक्स लिखेंगे। A computer can show you a dash movie, है ना, ये मूवी की स्पेलिंग है, सो हम यहाँ पे मूवी लिखेंगे। आगे क्या है? Tick the machines used in our home. हमारे घर में जो मशीन्स यूज़ होती है उसमें हमें टिक मारना है। क्या ये हमारे घर में यूज़ होता है? बस नो, सो क्रॉस कर दिया मैंने। देन साइकिल क्या हमारे घर में यूज़ होता है? नहीं, ये भी हम रोड पे चलाते हैं, सो क्रॉस मारा। और टीवी, यस, ये मशीन है जो हम अपने घर में यूज़ करते हैं, सो टेलीविज़न पे टिक मारेंगे। Write M against the man-made things and N against the natural things in the boxes given below. ठीक है, सो हमें जो है मैन मेड थिंग्स के लिए हम M लिखेंगे। ओके, ध्यान रखिए नेचुरल थिंग्स के लिए हम एन लिखेंगे, यानी मैन मेड के लिए एम, नेचुरल थिंग्स के लिए एन। सो देखेंगे, सो क्या है वो नेचुरल थिंग्स है? नहीं ना, ये तो इंसानों ने बनाई है। सो हम यहाँ पर एम लिखेंगे। और ट्री, ट्री तो नेचुरल थिंग्स है, है ना, ये अपने आप ऊपर आता है, मतलब हम सिर्फ उगाते हैं पर जब वो बड़ा जो हो रहा है वो अपने आप से बड़ा हो रहा है, है ना, सो वो नेचुरल थिंग्स हो गया। सो एन लिखेंगे। मोबाइल, जो हमारा मोबाइल है वो मैन मेड है क्योंकि वो इंसान बनाते हैं। और फूल, फूल भी अपने आप खिलते हैं ना, हम नहीं करते कुछ भी, वो अपने आप रातों रात फूल खिल जाते हैं। सो वो नेचुरल थिंग्स हो गए। Okay, so let's move on to our next page. Write the following numbered letters of the English alphabet. Okay, यहाँ पे हमें एक एक्टिविटी करनी है। One has been done for you. ठीक है, एक किया हुआ है। ये क्या करना है हमें, ये देखिए थर्ड, फिफ्टींथ, थर्टींथ, आपको क्या समझ में आ रहा है? ये सब क्या है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट के लेटर्स के पोजीशन है। यानी हमें इसमें कैसे, हम ये कैसे फाइंड आउट करेंगे, पहले आप पूरा ए बी सी डी लिखेंगे अपनी कॉपी में। ठीक है, ए बी सी डी लिखने के बाद उसमें ए में लगाएंगे नंबर वन, बी हो गया सेकेंड लेटर नंबर टू, सी है थर्ड लेटर, ओके, डी है फोर्थ लेटर। ऐसे आप पूरे A B C D E को नंबर्स देंगे। ठीक है, जैसे वन हो गया A one, B two, C three, D four, और ई हो गया हमारा फिफ्थ लेटर, एफ हो गया हमारा सिक्स्थ लेटर। इस तरीके से आप पूरा जेड तक करेंगे। ठीक है, सो जेड आएगा 26, है ना, क्योंकि इंग्लिश में 26 लेटर्स होते हैं। और उसके बाद आपको फाइंड करना है कि थर्ड लेटर कौन सा है। सो थर्ड लेटर कौन सा है? सी। सो वो यहाँ पर दिया हुआ है। और फिर आपको देखना है कि फिफ्टींथ लेटर कौन सा है। जब आप कॉपी में पूरा लिखोगे आप ढूंढोगे कि फिफ्टींथ लेटर कौन सा है। सो वो ओ आ रहा है, ठीक है। Then thirteenth letter M, sixteenth letter P, twenty first U, twentieth T, fifth letter क्या है? ये देखिए फिफ्थ लेटर है हमारा ई। सो हम ई लिखेंगे। इस तरीके से आपको एक वर्ड मिलेगा और वो क्या मिला हमें? COMPUTER, ठीक है। सो ये एक एक्टिविटी है जो आपको यहाँ पर करनी है और जो वर्ड आपको मिला वो आपको यहाँ पे दो बार लिखना है। ये किस लिए आप लिख रहे हो? ताकि आपको COMPUTER वर्ड की स्पेलिंग भी अच्छे से आ जाए, ठीक है। Lily entered the computer lab for the first time and wondered what functions are performed by the computer. Help Lily to understand functions of a computer. यानी इसमें लिली को बताना है कि कंप्यूटर्स के फंक्शन, COMPUTER का फंक्शंस क्या है, मतलब COMPUTER हमें क्या-क्या दिखाता है, क्या-क्या काम हम COMPUTER से कर सकते हैं। फंक्शंस मतलब कंप्यूटर्स के, COMPUTER के काम। ये आपको जो फीचर्स ऑफ COMPUTER में आपने पढ़ा था उसमें से कोई भी फीचर आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि COMPUTER से हम गाना सुन सकते हैं या COMPUTER हमें मूवी दिखाता है, COMPUTER से हम काउंट कर सकते हैं। ऐसे आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि it shows us movie, movie हमें मूवी दिखाता है। इट कैन काउंट, हमें काउंटिंग में हमारी मदद करता है। कैलकुलेट, कैलकुलेट करवाता है और सेव्स टाइम, हमारा समय बचाता है। सो, इस तरीके से जो है आप कोई भी फीचर्स COMPUTER के यहाँ पर लिख सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर एक एक्टिविटी है, tick the correct pictures shown below. Your father wants to reach office quickly. आपके पापा ऑफिस बहुत जल्दी पहुँचना चाहते हैं। ही शुड गो बाय, मतलब वो कैसे जाएँगे, कार या वॉकिंग, है ना। सो अगर, अगर आपके पापा को ऑफिस जल्दी पहुँचना है, सो अगर वो चल के जाएँगे तो जल्दी नहीं पहुँचेंगे, है ना। सो उनको किस में जाना चाहिए, कार में जाना चाहिए, ठीक है। सो हम यहाँ पे कार में टिक करेंगे। Your mother wants to clean the home. आपकी मम्मी घर को साफ करना चाहती है विदाउट गेटिंग टायर्ड, पर वो थकना भी नहीं चाहती, है ना। बिना थके जो है मम्मी घर को साफ करना चाहती है। शी शुड यूज़ डैश, उनको क्या यूज़ करना चाहिए, ब्रूम झाड़ू या वैक्यूम क्लीनर, वैक्यूम क्लीनर, ठीक है। सो आंसर क्या होगा, वैक्यूम क्लीनर, क्योंकि वैक्यूम क्लीनर एक मशीन है, वो हमारा काम आसान करती है। सो हम ये सब क्यों कर रहे हैं, ताकि हमें पता चले कि मशीन हमारे काम को कितना इजी कर देते हैं, ठीक है। Your brother wants to go to sixth floor of the mall quickly. आपका भाई जो है एक मॉल के छठी मंजिल तक पहुंचना चाहता है, सिक्स्थ फ्लोर तक, पर उन्हें तो उसे क्या यूज़ करना चाहिए? स्टेयर, सीढ़ियाँ या एस्केलेटर। ठीक है, सो हम एस्केलेटर में टिक मारेंगे। क्यों? क्योंकि ये एक मशीन है, ये हमें तुरंत ऊपर पहुंचा देता है, वो भी बिना थके। ठीक है, सो यहाँ पर इस तरीके से आपको टिक करना है। बस हमारा चैप्टर यहाँ पर ख़त्म हो गया। लास्ट में एक फ़न एक्टिविटी है, देखिए कुछ डॉट्स दिए हैं, आपको उसको नंबर के ऑर्डर में उन्हें कनेक्ट करना है और आपको एक पिक्चर मिलेगा। क्या पिक्चर मिलेगा? एक COMPUTER का पिक्चर मिलेगा। ठीक है, और आपको उसको कलर करना है। सो, यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा chapter one of our computer text book computer a magic machine. ठीक है, अब अगला चैप्टर करेंगे हम अपने अगले वीडियो में। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you for watching. Bye bye.